हेलो स्टुडेंट्स वेलकम तु आवर यूट्यूब चैनल विजे वैली पॉप्लिक स्कूल दिस इस सेकेंड वीडियो लेक्चर ऑफ स्टेंडर फोर्थ कंप्यूटर और चैप्टर इस फर्स्ट और इस चैप्टर में हम लोगों कुछ इन्पुट डिवाइस के बार में प पड़ा था हमने देखा था कि कंप्यूटर जो है एक फिक्स्ट पाथ पे वर्क करता है जिसे हम लोग करते इन्पुट प्रोसेसिंग और आउट्पुट आइपी ओ सिस्टम पे वर्क करता है हमने इन्पुट को और उसके डिवाइस को पढ़ लिया था अब हम लोग इस व करते हैं हमारा पहला टॉपिक है प्रोसेसिंग डिवाइस अब प्रोसेसिंग डिवाइस क्या होता है हम लेकल देखा था कि प्रोसेस मतलब होता है और जब वो कंप्यूटर किसी भी चीज को सूचता है तो हम लोग सोचते कि से हम लोग ब्रेन से सोचते है न तो अब इसको पड़ते हैं the processing device of computer is Central processing unit 이제 CPU जो होता है processing device computer के पास complejo brain हमारी तरह सिर्फ एक brain है processing device है इसका नाम है CPU और यह इसके अंदर CPU होता है CPU क्या होता है CPU होता है इसा कुछ होता है सबका अलग-अलग होता है इंटर कोड़ आई-3 इंटर कोड़ 2 अब आप लोगों को यह पता नहीं होगा CPU क्या कैसे वक करता है इसे हम लोग यह जानना था कि CPU जो होता है वह प्रोसेंग डिवाइस होता है और वह कहा होता है वो CPU box के अंदर होता है, CPU box का figure आपके पास है, जो हमको बाहर से दिखता है, वो CPU box है, इसके अंदर क्या रहता है, इसका brain रहता है, यासे हमारे body part में भी हमारा head होता है, और हमारे head के अंदर brain होता है, वैसे ही computer के पास भी ये CPU box है, जिसके अंदर CPU होता है, central processing unit, आपसे कोई CPU का full form पूछेगा, तो क्या बोलोगे, central processing unit, और CPU जो होता है, वही सारे calculations को perform करता है, CPU does all the calculation of computer, अब जो भी उसे add, subtract, multiply, divide, जो भी उसे पुछते हो, computer को instruction देते हो, वो सब क्या का काम है processing करना, वो सब काम है CPU का, वो सब अकेला काम कौन करता है, CPU करता है, और यही सारे device को control करता है, जैसे हमारा brain, हमारे hand, हमारे mouth, हमारे eye को control करता है, working में control करता है, वैसे ही CPU जो है, वो monitor, mouse को भी control करता है, monitor को, फिर other parts को भी control करता है, जो भी systems run कर रहे है, वो सब किसके controlling में होता है, CPU के, और जो भी outer part है, वो हम लोग control करते है, जो भी उसका user है computer का, वो उसको electricity नहीं देगा, तो वो working नहीं करेगा, वैसे सारे जो भी device है, उसको control करता है, CPU control करता है, यह तो होगी हमारा processing device, processing device एक है, जिसका नाम है CPU, और वो presence होता है CPU box के अंदर, अब हमारे पास output device है, अब हमारे आपके book में total three output device के बारे में बताया गया है, अब हम लोग वो तीनों output device को पढ़ते है, output device क्या होते है, जो हमें result बताएं, जो computer ने work कर लिया है, output device are used to see the result of work done by computer, अब जो computer work कर लिया है, work perform कर लिया है, तो कुछ answer आया होगा, अब वो answer को दिखाना, वो result को show करना, किसका काम है, वो answer को user तक पूछाने का काम होता है, हमारे output device का, ओके, जैसे आपने keyboard जो एक input device है, उसके help से type कर दिया, add two plus two, ओके, यह input हो गया, तो keyboard input device हुआ, अब आप processing होने लगा, processing device के अंदर, मतलब CPU के अंदर क्यों हो, two plus five को add करने के पर कितना है, seven आया, तो आपको seven answer कहाँ show करेगा, आपको output device के help से computer show करेगा, जो output device कौन है हमारा, output device हुआ, उस समय हमारा monitor, monitor, monitor के सामने हमको seven लिखा हुआ आता है, तो हमारा output device हुआ monitor, एक पहला output device का नाम पता चल गया, monitor, monitor shows the work done by computer, monitor जो है work जो computer कर लेता है, वो show करता है, इसे लिए monitor क्या हुआ, monitor एक output device हुआ, अब printer जो है, आपको paper पे result दिखाता है, यह तो screen पे result दिखाता है, और printer आपको paper पे result दिखाता है, यह भी एक output device है, आपको दो output device पता चल गया, एक तो monitor और दूसरा printer, अब तीसरा जो है हमारे पास output device, वो output device का नाम है speaker, अब speaker का क्या काम है, आप याद करो, हम लोगोंने input device से microphone को एक बार पढ़े थी कि input device microphone होता है, microphone से voice अंदर गया, उसके बाद CPU में process हुआ, और speaker से आप वही listen कर सकते हो, music listen कर सकते हो, तो music और sound listen करना है, तो आप किसका use करोगे? Yes, speaker का use करोगे, और speaker आपको voice बाहर देता है, आउट करता है, इसलिए हम लोगों उसको output device भी करते है, तो हम लोगों ने आज processing device और output device को cover कर लिया है, तो यह आपका chapter खतम हो गया है, तो आपके book में कुछ true false है, मैं आपसे वो true false आपसे discuss कर लेता हूँ, पहला true false है, input device are used to see result given by a computer, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ, कि input device जो है, वो हमें result बताते हैं, नहीं, हमें output device ने result बताते हैं, तो पहला होगी आपका false, अब दूसरा question है, अब यह तो भाई सरा सरगलत है, क्योंकि computer के पास एक ही processing device है, जो की CPU है, तो speaker processing device नहीं है, यह भी false, अब question number three, there are many types of printer, अब printer के बहुत सारे types है, हाँ, printers के बहुत सारे type है, आपके book में है, मैंने वो skip कर दिया है, फिर भी आपके मैं बताया देता हूँ, आपके book में printers के type के बारे में बताया गया है, do you know type के box में, जिसमें printer के कुछ type के नाम दिये हुए है, याद कर लिजेगा आप लोग, dot matrix printer, पहला type, दूसरा type, inject printer, और तिसरा type, laser printer, तीन printer के type बताये हैं, तो आपका question क्या था, कि printers के बहुत सारे type है, हाँ, तीन type है, तो एक से जगा type है, तो यह हो गया true, अब आपका question 4 है, computer is an electronic device, computer electronic device है, yes, computer is electronic device है, जो कि electricity पे work करता है, तो यह आपका हो गया true, one और two false थे, और three और four true थे, उसके बाद आपको फिर कुछ device के नाम दिये गया है, और उसमें I, O और O लिखना है, जो input device है, उसमें I लिखना है, जो output device है, उसमें O लिखना है, जो processing device होगा, उसमें क्या लिखेंगे, P, तो मैं इससे नहीं बता रहा हूँ, अगले video lecture में हम लोग next, next जो भी आपके chapter है, उनको पढ़ेंगे, so thank you.